जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का BA Semester Wala में। दोस्तों आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे ba 4th semester, ठीक है, ba 4th semester economics यानी अर्थशास्त्र। पेपर का नाम है money banking and public finance. यह जो question paper है महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का ये question paper है, ठीक है, और यह 2024 में इसका एग्जाम हुआ है। जो भी महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के छात्र छात्राएं हैं ba 4th semester के, वो अपना आंसर की मिला लेंगे। इसमें 75 क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। अच्छा, इसमें मैं बता दूं आपके 75 क्वेश्चन पूछे गए थे, कितने सही हुए हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपका बुकलेट सीरीज इसमें जो जिन्होंने question paper भेजा है वो बी है, आप में सी हो सकता है, ए हो सकता है, ठीक है, डी हो सकता है। अच्छा, बुकलेट सीरीज ऐसा होने से क्या होता है कि क्वेश्चन जो होता है नीचे ऊपर हो जाता है, तो आप लोग एक क्वेश्चन अगर पकड़ लेंगे तो एकदम लाइन से मिलते चला जाएगा, ठीक है। तो आप लोग अपना क्वेश्चन मिला लेंगे। चले दोस्तों, आपको 2 घंटे का समय दिया गया था इसमें, ठीक है, question paper को हल करने के लिए, और अधिकतम अंक कितने हैं, 75, ठीक है। चलें देखें, इसमें आपको पहला प्रश्न इसमें आपसे पूछा गया था, ठीक है, इसे मैं थोड़ा बड़ा करता हूँ, ठीक है। देखें, इसमें पहला प्रश्न आपका पूछा गया था दोस्तों, निम्न में से कौन सा ग्रामीण सारव का संस्थागत स्रोत नहीं है? साख है, ठीक है, सॉरी सारव नहीं है, साख है, ठीक है। निम्न में से कौन सा ग्रामीण साख का संस्थागत स्रोत नहीं है? तो देखिए इसमें जो देसी बैंकर हैं, ठीक है, ये आपका ग्रामीण साख का संस्थागत स्रोत नहीं है, ठीक है। चौथा ऑप्शन आपका राइट था पहले का। अगर आप यह question paper 2025 में देख रहे हैं, 2026 में देख रहे हैं, 2027 में देख रहे हैं, आपके लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण होगी, ठीक है। जब भी आप इसकी परीक्षा देंगे आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। दूसरा प्रश्न आपसे क्या पूछा गया था, निम्न में से कौन भारत के प्रथम वित्त आयोग का अध्यक्ष था? तो श्री के सी नियोगी जी, ठीक है, भारत के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है दूसरे का। तीसरा प्रश्न आपसे पूछा गया था, वित्त आयोग संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो अनुच्छेद 280 से, ठीक है, जो वित्त आयोग है अनुच्छेद 280 से संबंधित है, ध्यान रखेंगे। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर साल पूछा जाता है, ठीक है। चलें, चौथा प्रश्न पूछा था, प्रत्यक्ष कर है, ठीक है, direct tax is, direct, direct tax क्या होता है, प्रत्यक्ष कर क्या होता है? तो यह क्या होता है, आय कर होता है, गिफ्ट कर होता है और व्यवसाय कर होता है, ठीक है। इनकम टैक्स होता है, गिफ्ट टैक्स होता है और प्रोफेशनल टैक्स होता है, ठीक है। तो चौथा ऑप्शन आपका राइट था चौथे का।
चले दोस्तों, इसमें आपका पांचवा पूछा गया था, अप्रत्यक्ष कर है यानी इनडायरेक्ट टैक्स क्या है, ठीक है। तो अप्रत्यक्ष कर इसमें बिक्री कर है, यात्री कर है, सीमा शुल्क, ये सभी क्या है, अप्रत्यक्ष कर हैं, ठीक है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। सेल्स टैक्स जिसे बोलते हैं, ठीक है, पैसेंजर टैक्स है और कस्टम ड्यूटी, चले सभी है। छठा आपका पूछा गया था, कार्यों के आधार पर लोक व्यय का वर्गीकरण किसने किया, तो एडम स्मिथ ने किया था। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। सातवां प्रश्न आपसे पूछा गया था, सार्वजनिक वित्त है, तो देखिए सार्वजनिक वित्त विज्ञान भी है और कला भी है, ठीक है। Public finance is science and art है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है, दोनों। आठवां प्रश्न आपसे क्या पूछा गया था भैया, आठवां प्रश्न आपसे पूछा गया था इसमें मुद्रा का प्राथमिक कार्य है, ठीक है, the primary function of money is, ठीक है, जो मुद्रा है इसका प्राथमिक कार्य क्या होता है, तो विनिमय का माध्यम होता है। पहला ऑप्शन आपका राइट है आठवीं का। चलिए प्रश्न नंबर नौ आपका पूछा गया था, मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करे, मुद्रा की यह परिभाषा दी है, किसने दी है, तो हार्टले विदर्स ने दी है, ठीक है। चलें चौथा ऑप्शन आपका राइट है नौवें का। प्रश्न नंबर दस पूछा गया था, मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि उत्पन्न करती है, तो मुद्रा की पूर्ति में जो वृद्धि है मांग जन्य मुद्रास्फीति उत्पन्न करती है। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है, डिमांड पुल इन्फ्लेशन, ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। ग्यारहवां प्रश्न आपसे पूछा गया था, निम्न में से कौन मुद्रा का फलन नहीं है, तो देखें इसमें जो अंतर्भूत मूल्य का स्रोत होता है यह आपका मुद्रा का फलन नहीं है। बाकी विलंबन भुगतान का आधार है, लेन देन की इकाई है, मूल्य संचयन का साधन, ये सभी क्या हैं, मुद्रा के फलन है, ठीक है। अंतर्भूत मूल्य का जो स्रोत है मुद्रा का फलन नहीं है, ठीक है। चलें बारहवां प्रश्न आपसे पूछा गया था, निम्न में से कौन एक मुद्रा का कार्य नहीं है, तो इसमें देखिए जो आपका विनिमय का माध्यम है, विनिमय की माप है और मूल्य का संचय है, ये सभी मुद्रा के कार्य हैं, लेकिन मुद्रा स्फीति से बचाव यह आपका मुद्रा का कार्य नहीं है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है बारह का। प्रश्न नंबर तेरह पूछा गया था, निम्न में से कौन मुद्रा की पूर्ति को विस्तृत रूप में मापता है, तो जो एम थ्री है, ठीक है, यह आपका मुद्रा की पूर्ति को विस्तृत रूप से मापता है, ठीक है, तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौदह पूछा गया था, उच्च शक्ति मुद्रा है, तो देखिए जो प्रारक्षित मुद्रा होता है, ठीक है, रिजर्व मनी जो होती है यह आपका हाई पावर मनी होती है, ठीक है, उच्च शक्ति मुद्रा होती है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर पंद्रह पूछा गया था, मुद्रा आपूर्ति की माप एम वन बराबर है, तो जनता के पास करेंसी मांग जमा, आरबीआई के पास अन्य जमा, यानी करेंसी विथ पब्लिक है, डिमांड डिपॉजिट है, अदर डिपॉजिट विथ आरबीआई है, ठीक है। यानी आपका क्या है, आपका है सी, उसके बाद क्या है आपका डी डी, ठीक है, C D D plus O D है, ठीक है, ध्यान रखेंगे ओ डी। चलिए तीसरा ऑप्शन आपका राइट है पंद्रह का। सोलहवां प्रश्न पूछा गया है, उच्च शक्ति मुद्रा के संघटक हैं, उच्च शक्ति मुद्रा के संघटक कौन है, तो इसमें है C plus R plus O D है, ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह आपका पूछा गया था, मुद्रा की पूर्ति में कमी होती है तो वस्तुओं के मूल्य, ध्यान रखेंगे जब भी मुद्रा की पूर्ति में कमी होगी तो जो वस्तुओं का मूल्य है वह घट जाता है, ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर अट्ठारह आपका पूछा गया था, अल्पकालीन ऋण के लिए बाजार को कहा जाता है, तो मुद्रा बाजार कहा जाता है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उन्नीस पूछा गया था, ब्याज की तरलता पसंदगी सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, किन्स ने किया था, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बीस पूछा गया है, किन्स के सिद्धांत में ब्याज दर एक मौद्रिक घटना है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इक्कीस क्या पूछा गया था, ब्याज एक निश्चित अवधि के लिए तरलता के परित्याग का पुरस्कार है कहा था, किसने कहा था, तो केन्स ने कहा था, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बाईस पूछा गया था, निम्न में से कौन मुद्रा की तरलता का लक्षण नहीं है, ठीक है, मुद्रा की तरलता का लक्षण नहीं है, तो इसमें जो आपका लाभदायकता है, ठीक है, यह आपकी मुद्रा की तरलता का लक्षण नहीं है, तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तेईस क्या है, पूर्ति से अधिक मांग होने पर कहलाता है, तो यह स्फीतिक अंतराल कहलाता है, चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर चौबीस है, भारत में निर्यात आयात बैंक की स्थापना की गई थी, तो यह उन्नीस सौ बयासी में की गई थी, पहला ऑप्शन आपका राइट है चौबीस का। प्रश्न नंबर पच्चीस आपसे पूछा गया था, वैधानिक तरलता अनुपात में वृद्धि सामान्यतया, तो वृद्धि सामान्यतः व्यापारिक बैंकों की लाभदेयता में कमी करती है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छब्बीस और सत्ताईस क्या पूछा गया था आपका, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक ने अपना कार्य करना शुरू किया वर्ष, तो वर्ष 1975 में, ठीक है। नाबार्ड की स्थापना हुई थी, नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी, चौथा ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर 28 आपका क्या पूछा गया था, करेंसी एंड फाइनेंस एक वार्षिक रिपोर्ट का प्रकाशन किया जाता है, तो भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा, ठीक है, तीसरा ऑप्शन आपका राइट है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा करेंसी एंड फाइनेंस पर वार्षिक रिपोर्ट प्रकाशन किया जाता है, ठीक है। कौन करता है? फाइनेंशियल मिनिस्टर करता है, ठीक है। कौन है प्रेजेंट टाइम में? निर्मला सीतारमण, ठीक है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष में हुई? भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 में हुई थी, ठीक है। पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 30 क्या है, निम्नलिखित में से कौन मौद्रिक नीति का उद्देश्य नहीं है? सरकार के लिए संसाधन जुटाना मौद्रिक नीति का उद्देश्य नहीं है। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 31 पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन एक साख नियंत्रण का चयनात्मक तरीका नहीं है? तो इसमें देखिए जो आपका खुले बाजार की क्रियाएं हैं, साख की राशनिंग है, प्रत्यक्ष कार्रवाई है, ये सभी साख नियंत्रण के चयनात्मक तरीके हैं। लेकिन जो नैतिक दबाव है यह आपका साख नियंत्रण का चयनात्मक तरीका नहीं है। तो चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 32 पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन एक केंद्रीय बैंक का कार्य नहीं है? तो इसमें जो साथियों जनता से जमा स्वीकार करना, ठीक है, ये सेंट्रल बैंक का कार्य नहीं है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 33 क्या है, भारत में मौद्रिक नीति कौन घोषित करता है? तो आरबीआई करता है, यानी भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। चलें, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 34 आपका इसमें पूछा गया था दोस्तों, स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? स्टेट बैंक की स्थापना 1955 में हुई थी। चौथा ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। स्टेट बैंक का पूछा है, when was the State Bank establish, ठीक है, स्टेट बैंक। अच्छा, भारतीय रिजर्व बैंक यानी जो आरबीआई है उसकी स्थापना 1935 में हुई थी। स्टेट बैंक की स्थापना 1935 में हुई थी, ठीक है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, इसे थोड़ा आप गूगल कर लीजिएगा, मुझे कन्फ्यूजन हो रहा है, लेकिन मैं 100% श्योर हूँ 1955 आपका राइट आंसर है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अच्छा, यहाँ पर आपका पूछा गया है भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ, यानी जो आरबीआई है इसका नेशनलाइज कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। पहला ऑप्शन आपका राइट है। 36 नंबर प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक है, तो जो भारतीय रिजर्व बैंक है यह सेंट्रल बैंक है, ठीक है, केंद्रीय बैंक है। पहला ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर सैंतीस क्या पूछा गया था आपका, किस संस्था की स्थापना सबसे पहले हुई? तो इसमें जो आपका I F C I है इसकी सबसे पहले स्थापना हुई थी, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है। यहाँ पर शायद इन्होंने लिखा भी है, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर है, उन्नीस सौ अड़तालीस है, उन्नीस सौ चौंसठ है, उन्नीस सौ नब्बे है शायद, ठीक है, बिल्कुल है, राइट आंसर है इनका, ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट है। सैंतीस नंबर प्रश्न का। प्रश्न नंबर अड़तीस है, उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? चौदह, बिल्कुल राइट आंसर है इनका, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनतालीस पूछा गया था, साख निर्माण के लिए आवश्यक है, तो साख निर्माण के लिए नगद भुगतान आवश्यक होता है, ठीक है, कैश पेमेंट, पहला ऑप्शन आपका राइट है, सॉरी गलती हो गई यहाँ पर। साख निर्माण के लिए आवश्यक क्या होता है? रिजर्व फंड होता है साख निर्माण के लिए, ठीक है। It is necessary a build credit, credit creation, ठीक है, तो यहाँ पर रक्षित कोष होता है यानी रिजर्व फंड होता है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। दोस्तों जो मैंने पहला आंसर बताया उसके लिए बहुत बहुत सॉरी, ठीक है, उनतालीस का दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। चलिए चालीस नंबर प्रश्न पूछा है, बैंक का कार्य नहीं है। देखिए बहुत ही आसान प्रश्न था, साख का निर्माण करती है बैंक, ठीक है, ऋण प्रदान करती है, लेकिन नोट निर्गमन यानी नोट इशूज यानी नोट जारी नहीं करती है, ठीक है, बैंक का कार्य नहीं है नोट जारी करना, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर इकतालीस क्या पूछा गया था आपका, फोर्टी वन नंबर, बैंक वह संस्था है, ठीक है, बैंक वह संस्था है जो, तो बैंक वह संस्था है जो मुद्रा का लेन देन करती है, साख का लेन देन भी करती है, ठीक है, तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट है, उपर्युक्त दोनों। प्रश्न नंबर बयालीस क्या है, राजस्व का अर्थ होता है यानी रेवेन्यू मीन्स क्या होता है, ठीक है, तो रेवेन्यू क्या होता है, तो यह सार्वजनिक वित्त होता है, पब्लिक फाइनेंस होता है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तिरालीस आपका पूछा गया, सार्वजनिक वस्तुओं से सबको प्राप्त होता है। सार्वजनिक वस्तुओं मतलब हम जो टैक्स देते हैं सरकार को, ठीक है, हमारे द्वारा जो टैक्स दिया जाता है उसी टैक्स से सरकार क्या करती है, सड़क का निर्माण करती है, पुल का निर्माण करती है, पार्क का निर्माण करती है, ठीक है, तो और सरकारी स्कूलों का निर्माण करती है, तो इससे हमें क्या मिलता है, सामान्य लाभ मिलता है, ठीक है, तो पहला ऑप्शन आपका राइट हो सकता है, बिल्कुल राइट आंसर है पहला, ध्यान रखेंगे। चलिए प्रश्न नंबर चौवालीस क्या है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था संचालित होती है, तो जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है कीमत तंत्र द्वारा, ठीक है, प्राइस मैकेनिज्म द्वारा ये आपका पूंजीवादी अर्थव्यवस्था संचालित होती है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर पैंतालीस पूछा गया है, सार्वजनिक व्यय का मुख्य सिद्धांत है, अधिकतम सामाजिक कल्याण का सिद्धांत, पहला ऑप्शन आपका राइट है फोर्टी फाइव का।
प्रश्न नंबर छियालीस आपका पूछा गया है, अवसाद काल में यह आवश्यक है कि व्यय में वृद्धि हो, ठीक है, तीसरा ऑप्शन आपका राइट है छियालीस का। प्रश्न नंबर सैंतालीस आपसे पूछा गया था, निम्न में एडम स्मिथ द्वारा प्रतिपादित करारोपण का नियम है, निश्चितता का सिद्धांत है, सुविधा का सिद्धांत है और समानता का भी सिद्धांत है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है सैंतालीस का। चलिए अब प्रश्न नंबर अड़तालीस देखेंगे हमारा क्या पूछा गया है, फोर्टी एट, ठीक है, इसे मैं थोड़ा बड़ा करता हूँ। चले प्रश्न नंबर फोर्टी एट क्या है, जो व्यक्ति अंतिम रूप से कर अदा करता है उस पर होता है तो उस पर करापात होता है, ठीक है, इंसिडेंस ऑफ ए टैक्स, पहला ऑप्शन आपका राइट है। इसमें से थोड़ा मुझे कंफ्यूजन है, ठीक है, इम्पैक्ट ऑफ टैक्स भी हो सकता है, इंसिडेंस ऑफ ए टैक्स भी हो सकता है, ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजन है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलें ध्यान रखेंगे, लेकिन पहला ऑप्शन आपका राइट हमें हंड्रेड परसेंट लग रहा है, कमेंट जरूर करेंगे। प्रश्न नंबर उनचास क्या है, आय की मांग बेलो जो बेलोचदार होने पर करारोपण उत्पादन में क्या होता है, आय की मांग में जब बेलोचदार होने पर जो करारोपण होता है वह वृद्धि कर देते हैं, ठीक है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पचास क्या पूछा गया है, शून्य पर आधारित बजट का सिद्धांत विकसित किया गया था, तो यह पीटर ए पीटर द्वारा, ठीक है, पीटर ए पीहर द्वारा यह किया गया था, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इक्यावन क्या पूछा गया है, भारत में आयकर सर्वप्रथम लागू हुआ, भारत में आयकर सबसे पहले 1860 में लागू हुआ था, इक्यावन का पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बावन पूछा गया, भारत में व्यक्तित्व आयकर की अधिकतम पर कितनी है, तो अधिकतम तीस परसेंट है, बिल्कुल राइट आंसर है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। चलिए अभी हाल ही में आपका बजट भी जुलाई में आया है, ठीक है। केंद्र सरकार की आगम व्यय का सबसे महत्वपूर्ण अवयव है, तो आगम व्यय का सबसे जो महत्वपूर्ण अवयव है वह ब्याज अदायगी है, ठीक है, इंटरेस्ट पेमेंट, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 54 क्या पूछा गया है आपका, वर्तमान में केंद्र सरकार की प्राप्तियों का सर्वाधिक महत्वपूर्ण मद है, तो आयकर है, इनकम टैक्स, ठीक है, तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पचपन आपका इसमें क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन केंद्रीय सरकार के मुख्य व्यय का शीर्षक नहीं है, तो जो पब्लिक हेल्थ है, ठीक है, सार्वजनिक जो आपका सार्वजनिक स्वास्थ्य है यह आपका, ठीक है, मुख्य शीर्षक नहीं है केंद्रीय सरकार का, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चौथा ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है इस प्रश्न में लेकर के, लेकिन ध्यान रखेंगे चौथा ऑप्शन आपका राइट है।
अच्छा, जो प्रश्न लगता है कि इसका आंसर दूसरा है तो आप लोग कमेंट करके बता दिया करिए, ठीक है, बाकी बच्चे भी ताकि जागरूक हों, ठीक है। प्रश्न नंबर छप्पन है, निम्न करों में से कौन प्रगतिशील है? तो इसमें जो आपका आय कर है, इनकम टैक्स, यह प्रगतिशील होता है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर संतावन क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन केंद्र सरकार के लिए सर्वाधिक राजस्व एकत्रित करता है? तो केंद्र सरकार के लिए सर्वाधिक राजस्व निगम कर करता है, ठीक है, कारपोरेट टैक्स होता है। पहला ऑप्शन आपका राइट है संतावन का। प्रश्न नंबर अंठावन पूछा गया है, सरकारी आय एवं व्यय के बीच की खाई को पाटने के लिए सरकार द्वारा नई मुद्रा के सृजन को कहते हैं घाटे की वित्त व्यवस्था। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है। चलें, प्रश्न नंबर उनसठ क्या पूछा गया है आपका? प्रश्न नंबर उनसठ पूछा गया था, कर भार के संबंध में डाल्टन ने निम्न में से किसे महत्वपूर्ण माना? तो प्रत्यक्ष वास्तविक भार को माना है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है उनसठ का। प्रश्न नंबर साठ क्या पूछा गया है आपका, यदि राजकोषीय घाटे से ब्याज भुगतान निकाल दिया जाए तो शेष बराबर होगा, तो प्राथमिक घाटे के बराबर होगा। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इकसठ है, लोक व्यय का कौन सा सिद्धांत संतुलित बजट का समर्थन करता है? तो आधिक्य का सिद्धांत, ठीक है, इकसठ का दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी टू पूछा गया था, भारत सरकार के बजट में निम्नलिखित में से किस मद पर अधिक व्यय किया जाता है? डिफेंस पर, ठीक है, सुरक्षा पर। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी थ्री है, किस प्रकार के कर का आघात एवं भार अंतिम रूप से एक ही व्यक्ति पर पड़ता है? तो प्रत्यक्ष कर पर, ठीक है, डायरेक्ट टैक्स पर। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। देखिए इसमें आपका जो जिन्होंने प्रश्न पत्र भेजा है, ठीक है, अच्छा जिन्होंने प्रश्न पत्र भेजा है उन्होंने एक पेज नहीं भेजा है। चौंसठ नंबर प्रश्न, पैंसठ, ठीक है, छाछठ, सिक्सटी सेवन, सड़सठ, अड़सठ और उनहत्तर, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच और छः प्रश्न इन्होंने नहीं भेजा, यानी एक पेज पूरा भूल गए हैं, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं है। सत्तर नंबर प्रश्न से हम लोग देखते हैं, डाल्टन के अनुसार, ठीक है, डाल्टन के अनुसार करादान करदान है, ठीक है, डाल्टन के अनुसार करदान क्षमता का कौन सा रूप उपयोग है? तो इसमें जो आपका निरपेक्ष करदान क्षमता है और सापेक्ष करदान क्षमता है, ये दोनों है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर इकहत्तर क्या है, भारत में कृषि क्षेत्र के वित्त के लिए सर्वोच्च सर्वोच्च संस्था है। तो कृषि क्षेत्र के वित्त के लिए जो सर्वोच्च संस्था है वह आपका नाबार्ड है। बिल्कुल राइट आंसर है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 72 क्या पूछा गया है, कर विवर्तन हो सकता है। तो कर विवर्तन जो है साथियों यह आगे की ओर भी हो सकता है और पीछे की ओर भी हो सकता है, दोनों ओर, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 73 है, वित्त आयोग का गठन कौन करता है? वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति करते हैं, प्रेसिडेंट, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 74 है, करों का उद्देश्य क्या है? तो जो कर है इसका उद्देश्य है अर्थव्यवस्था का नियमन, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 75 है, भारत में किस प्रकार की वित्त व्यवस्था पाई जाती है? तो भारत में संघीय वित्त व्यवस्था पाई जाती है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। दोस्तों 75 में से आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। इस प्रश्न पत्र को आगे जरूर शेयर करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।